Hey guys, this is Abhijeet Chaudhary, welcome back to my channel. And guys आज काफ़ी सारे अपडेट्स हैं हमारे पास। तो सबसे पहले तो मैं अपने छोटे छोटे टर्टल्स को रख देता हूँ सनलाइट लेने के लिए हमेशा की तरह एज यूजुअल। और इन लोग अपना सनलाइट लेते हैं, अभी फीड भी डाल देता हूँ। मैं हमेशा इन लोगों को सनलाइट दिखाने के टाइम पे ही फीड डाल देता हूँ, क्योंकि एक घंटे तक यहीं पर रहते हैं, तो इसी में तुरंत फीड खा के उसके बाद सूसू पॉटी भी कर लेते हैं, तो अपना सेटअप जल्दी गंदा नहीं कर पाते हैं। और यही चीज़ अगर आपके पास भी टर्टल होगा तो प्लीज़ यही चीज़ तुम लोग भी करके देखो, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। ये रहे हमारे जापानीज़ कोई कार्प, और आज इनके pond को मैं थोड़ा सा क्लीन करने वाला हूँ क्योंकि इसके अंदर काफ़ी एल्गे लग गया है। तो आज मैं दिखाऊंगा कि इतने बड़े फिश pond को कैसे क्लीन किया जाता है। और ये देख सकते हो इसका फ़िल्टर एल्गे लग चुका है इसके अंदर भी, तो इसको भी पूरा हम लोग क्लीन करेंगे। तो अभी मैं पहले और चीज़ें दिखा देता हूँ। सो गाइस ये है हमारे Guppy fish का pond. एंड गाइस इसके अंदर इतने सारे फ्राइज़ है ना, बहुत सारे फ्राइज़ हो चुके हैं इसके अंदर, हर जगह पे फ्राइज़ ही फ्राइज़ है। मैं दिखाता हूँ तुम लोग को। पहले तो ये देखो इधर इतने सारे फ्राइज़, उसके बाद फिर इसमें अभी और हैं, ये देखो कितने सारे फ्राइज़ हैं। अभी मैंने किसी को भी इसमें से नहीं निकाला है। इधर भी फ्राइज़ हैं, ये देखो हर जगह, मतलब प्लांट्स के अंदर छुपे हुए हैं अपने पेरेंट्स के साथ, और कोई Guppy fish इनको खा भी नहीं रही। सबसे अच्छी बात तो मुझे ये लगा। तो अभी मैं इसमें से सोच रहा हूँ उन लोगों को सेपरेट कर दूँ अलग। बाकी इसके अंदर मैंने सेंटा क्लॉस और प्लेटिनम डम्बोयर के प्राइस रखे हुए हैं, मैं सोच रहा हूँ इन सबको भी उसी में रख दूँ। बट हाँ, इस तरीके से क्रॉस ब्रीडिंग होने का चांसेस होते हैं जब ये बड़े होने लगेंगे तब, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं। अभी हमारे और भी फ्राइज़ आ रहे हैं, सॉरी फिशेस आ रहे हैं बाहर से, तो उनको हम लोग सेपरेट करेंगे। और हो सकता है मैं इसमें से जितने भी ये मिक्स गप्पीज़ हैं, लोकल मिक्स गप्पीज़, इनको उठा के अपने टैंक में रख दूंगा, या फिर जो बाहर से गप्पीज़ आ रही उनको टैंक में रख सकता हूँ, वो जब आएंगे तब पता चलेगा। बाकी अभी मैं काउंट करके देखूंगा सभी गप्पीज़ को, फ्राई को पकड़ के। एंड गाइस आप लोग इस गप्पी का वो देख सकते हो, गप्पी के फ्राई का अपडेट दिख नहीं रही है, इधर थोड़ी सी बड़ी हो गई है, देखो पहले से काफ़ी अच्छा ग्रोथ आया है, तो इसमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी आ रहा है, इन लोग का ग्रो भी कर रहे हैं काफ़ी तेज़ी से। और ये गप्पी की फ्राई भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर लेंगे क्योंकि काफ़ी बड़ा सा फिश pond है, इनको स्विम करने की ज़्यादा जगह मिलेगी। और बहुत लोग पूछ रहे थे कि गप्पी को सक्सेसफुल कैसे ब्रीड किया जाता है, तो गाइस देखो सक्सेसफुल ब्रीड करने के लिए सबसे पहले तो एक फ़ीमेल लेके आओ, मेल लेके आओ, और फीमेल लोडेड लेके आओ, ज़्यादा बेटर रहेगा। लोडेड फीमेल लाने से क्या होता है ना, जल्दी बच्चे देगी, लेकिन लोडेड लेके आना बट ध्यान रखना कि वो एक्टिव होनी चाहिए। और ऐसे थोड़े बहुत प्लांट्स डाल दो, जैसे वाटर कैबेज हो गया, फिर कोई सा भी हाइडिंग स्पेस के लिए प्लांट डाल दो। टब में भी ब्रीड कर सकते हो, ऐसे pond में भी ब्रीड कर सकते हो। एंड मेल्स के साथ छोड़ दो, मेल फीमेल्स को। कुछ दिन में देखोगे बच्चे खुद ब खुद हो जाएंगे, कुछ करने की जरूरत नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है Guppy fish ब्रीड करना। सबसे ईजी भाई, कोई पाँच साल का बच्चा भी कर सकता है, बस फिश को डालना ही तो है इसमें। एंड गाइस ये रहा हमारे वाटर लिली का अपडेट, देख सकते हो अब इसके लीव्स धीरे धीरे से बड़े हो रहे हैं और नीचे से आते जा रहे हैं काफ़ी सारा। बस जल्दी से इसको कवर कर ले, फिर काफ़ी मज़ा आएगा, तब जाके मैं इसके अंदर फिश रिलीज़ करूँगा। तो पहले तो गाइस सबसे इंपॉर्टेंट है इन लोगों को फीड करा देना। देख सकते हो हमारे भूखे कछुए को फीड डाल दिया मैंने, और अभी देखो पहले देखेंगे थोड़ी देर तक मुझे, फिर खाना स्टार्ट कर देंगे। और अभी मेरे साथ अच्छे से सेटल हो गए, मुझे जान गए कि मैं, मैं, मैं ही मालिक हूँ इनका, ठीक है। तो मेरे सामने भी लोग फीड खा लेते हैं।
मैंने भी गाइस japanese koi कार्प को फीड करा दिया है और अब बारी है गपीज़ के फ्राइज को सेपरेट करने का। उनको सेपरेट करने के बाद फिर इस फिश pond को क्लियर करेंगे और गपीज़ को फीड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे गाइस एक छोटा सा टब ले लिया है एंड इसमें थोड़ा सा वाटर फिल कर लिया है और ये रहा हमारे गपीज़ का फिश pond. तो चलो इसमें से फ्राइज़ को पकड़ते हैं। देख सकते हो एक ही जगह सारे आ गए हैं और एक बार में इतने सारे फ्राइज़ आ गए। ये देखो, काउंट कर पाना मुश्किल है भाई भी इन लोग को। और अभी इसके अंदर काफ़ी सारे हैं, ये देखो। तो एक काम करता हूँ गाइस, पहले तो मैं सभी गपीज़ को पकड़ लेता हूँ, उसके बाद फिर दिखाता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो मैंने इस फिश pond से सारे फ्राइज़ को निकाल लिया, ये देख सकते हो। और ये कम से कम 20 से तो ज़्यादा ही है, मैं काउंट नहीं कर पाया हूँ अभी तक, करना भी नहीं चाह रहा भाई इतने सारे कौन काउंट करे। ये देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा हेल्थी फ्राइज़ है ये। तो चलो अभी मैं इनको सोच रहा हूँ किसी और चीज़ में शिफ्ट कर दूँ। मैं सोच रहा हूँ कि इस वाटर लिली वाले पॉन्ड में ही शिफ्ट कर दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें कुछ है भी नहीं और ये इनके लिए काफ़ी बड़ा सा भी है ताकि इन लोग का ग्रोथ ज़्यादा तेज़ी से आ सके। तो मैं सोच रहा हूँ इसी में रिलीज़ कर दे रहा हूँ और दो चार हॉर्न बर्ड का प्लांट डाल दे रहा हूँ ऊपर से, ताकि इनको हाइडिंग स्पेस भी मिलने लगे। तो पहले थोड़ा ये जो गिर गया इसमें गंदगी डस्ट है, ये सबको निकाल ले रहा हूँ नेट से पहले तो। और अभी ये क्लीन हो चुका है और अब चलो ला के अपने फ्राइज़ को मैं इसमें रिलीज़ कर देता हूँ, बट उससे पहले कुछ और चीज़ करता हूँ पहले तो। ये रहा गाइस हमारे प्लांट का खजाना, इसके अंदर काफ़ी सारे प्लांट हैं, थोड़ा सा निकाल ले रहा हूँ इसमें से, इसीलिए मैंने इसको इसमें रखा हुआ है ताकि कभी भी प्लांट्स की ज़रूरत पड़े तो मैं निकाल सकूँ इसमें से। इसमें स्नेल्स भी हैं यार, यही तो प्रॉब्लम है कि स्नेल्स भी आ जाते हैं इसके साथ साथ। चलो कोई बात नहीं, स्नेल्स से कोई दिक्कत नहीं है, ये डाल देना, बस इतना ही काफ़ी है। और अभी मैं ला के अपने फ्राइज़ को इसके अंदर रिलीज़ कर देता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो मैंने इस फिश pond में सभी फ्राइज़ को रिलीज़ कर दिया है और इसमें काफ़ी अच्छे से देख सकते हो इसमें सेटल हो गए हैं और इसमें काफ़ी अच्छे से ये लोग ग्रो भी करेंगे। पूरा अपडेट देता रहूँगा मैं। और मैं चाहता हूँ कि काफ़ी जल्दी मैं इनको ग्रो कर लूँ, तो इनको फीडिंग भी कराना पड़ेगा अच्छे से। मेरे पास फीड कराने के लिए बहुत कुछ है, तो इनको मैं फीड भी कराऊँगा। और ये काफ़ी बड़ा है तो इनको मतलब स्विम करने के लिए ज़्यादा जगह भी मिलेगा, तो ऑलरेडी काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर पाएंगे। ये एक वीक, अभी तो ये शायद एक कल ही हुए हैं, कल बर्थ लिए हैं लोगों ने, तो अभी बस इन लोगों को दो दिन हुआ है। और ये एक वीक के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखने लगते हैं। जैसे कि मैंने अभी जो प्लेटिनम डम्बोर के फ्राइज़ हैं वो काफ़ी बड़े दिख रहे हैं थोड़े से, तो ये भी वैसे दिखने लगेंगे। ये देख सकते हो प्लांट नीचे चला गया है, तो थोड़ा सा ऐसे ऊपर कर दे रहा हूँ मैं ताकि हमारे फ्राइज़ को हाइडिंग स्पेस मिलता रहे। ऑलराइट गाइस, तो अब बारी हमारे गप्पीज़ को फीड कराने की। पहले मैं गप्पीज़ को फीड करा दे रहा हूँ, उसके बाद फिर हम लोग अपने फिश pond को क्लीन करेंगे। ओके गाइस, तो मैंने इनको भी फीड करा दिया है और अब बारी हमारे मेन काम की, जो कि हमारा बड़ा वाला फिश pond है, japanese koi कार्प का फिश pond, उसको क्लीन करना है। एक मंथ हो चुके हैं और मैं एक मंथ के बाद ही क्लीन करता हूँ। तो चलो दिखाता हूँ मैं कैसे क्लीन करता हूँ। तो चलो गाइस, सबसे पहले तो मैं इसमें से प्लांट्स को निकाल के अलग कर लेता हूँ पहले तो।
क्योंकि अभी मेरे को एल्गे साफ़ करना है। देख सकते हो अंदर काफ़ी ज़्यादा एल्गे लगा हुआ है। और एल्गे साफ़ करने के लिए मैंने DIY कुछ बनाया था घर पे, ये देख सकते हो, ये मैंने बनाया है। इसका वीडियो मैंने शॉर्ट्स में डाला है। ये बस कुछ नहीं भाई, डंडे में मैंने स्पंज बांध दिया है और इसी से मैं इसको ब्रश की तरह साफ़ करता हूँ, एल्गे छूट जाता है। और इधर से पाइप को निकालना है मुझे ताकि पानी थोड़ा सा नीचे गिरे, क्योंकि हमें थर्टी परसेंट वाटर भी चेंज करना है। और मैं पूरे एक मंथ बाद क्लीन कर रहा हूँ, मैं एक मंथ में एक ही बार क्लीन करता हूँ, पहले बता दूँ एक बार। तो इधर से मैं पाइप निकाल लेता हूँ और देख ही सकते हो कितनी गंदगी है भाई साहब, इसमें एल्गे भी है, फिशेस का पूप भी है, और जो हमारे प्लांट्स हैं ना, प्लांट्स के रूट्स भी हैं इसके अंदर। तो इसको ऐसे गिरा देता हूँ इधर से, ठीक है। और अब बारी है प्लांट्स को मैं इसमें से निकालता हूँ पहले तो। ओके गाइस, तो सारे प्लांट्स निकाल लिया है मैंने, ये देख सकते हो उधर। एंड इसके अंदर देख सकते हो क्या ही एल्गे ग्रो हुआ है भाई हर तरफ। तो चलो अब इसको साफ़ करता हूँ मैं। तो ये रहा गाइस हमारा हथियार, जिससे मैं क्लीन करता हूँ अपने फिश pond को। तो चलो इसको क्लीन करते हैं, काफ़ी अच्छे से साफ़ हो जाता है इससे एल्गे। ऑलराइट गाइस, तो इसके अंदर से मैंने एल्गे साफ़ कर दिया है और देख सकते हो एल्गे पूरा पानी में घुल गया, इसलिए पूरा ग्रीन ग्रीन दिख रहा होगा, लेकिन वो अभी ठीक हो जाएगा। मैं अभी इसके अंदर वाटर फिल करूँगा और इधर से हमारा वाटर तो गिर ही रहा है, ठीक है। तो अभी इसके अंदर से वाटर थोड़ा गिर जाए और फिर मैं इसके अंदर थोड़ा और वाटर फिल कर दूंगा, और फिर इसके बाद जब वाटर पूरा फिल हो जाएगा तो लास्ट में मैं फिर इस फिल्टर को भी साफ़ कर दूंगा आज। ओके गाइस, तो वाटर निकल चुका है और अब बारी है इसके अंदर न्यू वाटर फिल करने की। मैं इतना वाटर छोड़ दिया हूँ, ओल्ड टैंक वाटर, और ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ये सब ठीक हो जाएगा, शाम तक एकदम क्लियर दिखने लगेगा। तो चलो मैं फिर बाल्टी बाल्टी भर के अभी पानी डालना होगा, पहले मैं इसके अंदर वाटर फिल कर लेता हूँ, फिर मिलते हैं। ऑलराइट गाइस, तो वाटर तो फिल कर दिया है और अब बारी हमारे फिल्टर को क्लीन करने की। तो चलो इसको लेके चलते हैं। ऑलराइट गाइस, तो सब कुछ रेडी हो चुका है, यहाँ पे मैंने फिल्टर को भी लगा दिया क्लीन करके, और अब बारी हमारे प्लांट्स को इसमें रिलीज़ करने की। तो चलो इसमें डाल देते हैं। ओके गाइस, तो सब कुछ मैंने डाल दिया है और जो थोड़ा सा तुम लोग को ग्रीनिश डार्क वाटर दिख रहा होगा वो सब शाम तक क्लियर हो जाएगा पूरा, क्योंकि हमारा फिल्टर अच्छे से वर्क कर रहा है। और ये भी सब कुछ सेटल हो जाएगा, जितना भी एल्गे दिख रहा है वाटर के अंदर सब एल्गे घुल चुका है, तो सब बैठ जाएगा। और आज की वीडियो में इतना ही। I hope आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, तो जरूर से फॉलो करना। मिलते हैं कल, thanks for watching. And ये देखो हमारी क्यूटी क्यूटी फिशेस।